चांद छिपा बादल में शर्मा के मेरी जाना जी है ये हम नहीं कह रहे हैं बलकि ये निरहुआ ने कहा है आमरपाली दूबे को आमरपाली दूबे के प्यार में कैसे पिखलते जा रहे हैं निरहुआ ये आप हमारी रिपोर्ट में देखेंगे तो आपको अंदाजा हो जाएगा कि कैसे हम दिल दे जुके सनम के गाने पर पागल हुए जा रहें निरहुआ आखिर आमरपाली है ही इतनी हाट इतनी खूबसूरत कि कोई भी उन्हें देखे तो पागल हो जाए और दिमाग का जितना भी तला है वो हिल जाए कुछ ऐसा ही हुआ है निरहुआ के साथ इस वक्त जब निरहुआ आमरपाली को सजे सवरित देखते हैं तो निरहुआ के दिल की धरकने थमसी जाती है और उनके दिल से आवाज आती है चांद छुपा बादल में शर्मा के मेरी जाना और कुछ इसी अंदाज को उन्होंने बया किया है ये आप देखिए हमारी रिपोर्ट में और देखने के बाद में खुद अंदाजा लगाए कि कितना प्यार करते हैं निरहुआ आमरपाली को वैसे ये तो परफॉमिंस था आम परफॉमिंस की बात कर रहे हैं सही जीवन में क्या चल रहा है ये हम आपको कभी और बताएंगे लेकिन फिलहाल जो परफॉमिंस देखने को मिला है य चांद भी तुम्हारे सामने शर्मा गया है ये निरहुआ का अंदाज है आमरपाली के लिए और कुछ इसी अंदाज में निरहुआ ने आमरपाली के लिए ये खुबसूरत सा गानक आया है जिसे फिल्माया गया है सल्मान खान और आश्वर्या राय के फिल्म हम दिल दे च सनम में हम दिल दे चुके सनम एक बहुत ही अच्छी फिल्म है बॉलिवूट की जिसमें दोनों ही स्टार लग रहे हैं सूपर डूपर हिट और फिल्म भी लोगों को खुब पसंद आई थी और बार बार लोग इस फिल्म को देखना पसंद करते हैं तब ही तो निरहुआ ने जब आमरपाली को देखा सजे समरे तो उनसे रहा नहीं गया और दिल की बात आ गई जुबाँ पर तो किस तरीके निरहुआ ने आमरपाली को अपने दिल की बात कही है जरा देखिए हमारी इस रिपोर्ट में निरहुआ और आमरपाली दूबे की जोड़ी भोजपूरी फिल्मों की सबसे सूपर हिट जोड़ियों में से एक है ओफ स्क्रिन भी दोनों की कैमेस्ट्री बहुत अच्छी है तभी तो दोनों अक्सर फ्री टाइम में फणी वीडियो बनाते रहते हैं और इन्हें अपने फैंस के साथ शेयर करते रहते हैं हाल ही में दोनों का एक और वीडियो वाइरल हुआ है जिसमें दोनों सल्माल खान और एश्वर राय के फिल्म हम दिल दे चुके स्थनम के पॉपुलर सौंग चांद छुपा बादल में रोमैंटिक परफॉमेंस देते हुए दिख रहे है जी हाँ यह वही गाना है जिस गाने ने सब को कर दिया था घायल इस फिल्म को सभी ने देखा था खूप सरहा था और फिल्म हुई थी सूपर डूपर हिट हम दिल दे चुके स्थनम में रियल में ऐसा लग रहा था कि एश्वर र्यास सल्मान के प्यार में हैं और कुछ इस इसी अंदास में निरहुआ और आमरपाली नजर आ रहे हैं और यह पॉपुलर सॉंग चांद छुपा बादल में इसे गा रहे हैं और रोमेंटिक अंदास में एक दूसरे से प्यार करते हुए नजर आ रहे हैं पर्फॉमेंस इनकी देखकर आप अंदासा लगा सकते हैं कि ऐसा लग रहा है जैसे ये जोरी बनी हो एक दूसरे के लिए जी हां आमरपाली और निरहुआ के हम बात कर रहे हैं इस वीडियो में आमरपाली दुलहन की तरह सजी हुई है और निरहुआ उनके गालों पर किस करने की कोशिश कर रहे हैं ये हम नहीं कह रहे हैं बलकि ये तस्वीरे बया कर रहे हैं कि किस तरीके से चपक चपक कर निरहुआ किस करते हुए नजर आरे आमरपाली दूबे को निरहुआ हिंदुस्तानी 3 की वजह से सुर्खियों में है वैसे भी निरहुआ और आमरपाली दूबे जब भी कुछ करते हैं तो वो जम कर वाइरल होता है क्योंकि इनके हैं फैन्स फॉलोइंग बहुत ही ज्यादा निरहुआ और आमरपाली की अगली फिल्म निरहुआ हिंदुस्तानी 3 है जिसका ट्रेलर हाल ही में रिलीज हुआ है रिलीज होते ही निरहुआ और आमरपाली दूबे की फिल्म के इस ट्रेलर ने योटूब पर धूम मचा दी है इससे अब तक 43 लाख से जादा बार देखा जा चुका है बता दें कि इस फिल्म के अलावा आमरपाली दूबे और निरहुआ की जोड़ी निरहुआ चलल लंदन 3 में भी एक साथ दिखेगी निरहुआ और आमरपाली की जोड़ी कई नए धमाके करने के लिए है तयार तो आप कीजिए इंतजार और आखे बिचाए रखिए परदे पर क्योंकि जल्द आने वाले हैं आमरपाली और निरहुआ वैसे अगर जादा है इंतजार तो फिल्हाल आप कर लीजिए चांद छुपा बादल में गाने से अपने दिल को तसली दीजिए और थोड़ा सा और इंतजार यूटूबर आपको मिलेंगे और भी बहुत सारे गाने जिससे निरहुआ और आमरपाली को देखने का आपका जो अर्मान है वो पूरा होता रहेगा वैसे तो फिल्म में आही रही है निरहुआ और आमरपाली दूबे की जोड़ी है सूपर डूपर रिट ये साबित कर दिया है इस वीडियो ने नेक्स्ट रैन भोजपूरिया के लिए शशी प्रयास सिंग के रपोर्ट तो देखा आपने आमरपाली दूबे को लेकर निरहुआ के दिल में यूही नहीं कुछ-कुछ होता है वैसे आमरपाली तो हैं ही इतनी खूबसूरत तभी तो उने कहते हैं भोजपूरिया क्विन और किंग हैं कौन आप बिल्कुल सही समझ रहे हैं निरहुआ, निरहुआ बेहद ही खूबसूरत गाने गाते भी हैं और उसको अपने कलाकारी के द्वारा निभाने की पूरी कोशिश में करते हैं वैसे निरहुआ ने जस तरीके से चुनावी मैदान में पर्चम लहरानी के कोशिश की थी हार तो मिली लेकिन अब उन तमाम चीजों को वो भूल कर फिर से नई शिरुवात कर रहे हैं और वो शिरुवात है आम रुपाली दूबे के साथ क्या वाकई में आप जो सोच रहे है हम भी वही सोच रहे हैं जी हा बिलकुल सही सोच रहे हैं हमें तो यहीं लग रहा है कि खिचड़ी कहीं पकड़ रही है और एक शुरुवात हो चुकी है तो चलिए होने दीजिए शुरुवात कुछ न कुछ तो हो ही रहा है तो होने दीजिए आप देखते हैं ये नेक्स झाल झाल